F D I F D I का मतलब होता है Foreign Direct Investment. यहाँ पे क्या हो गया, फॉरेन द्वारा इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है किसी दूसरे कंट्री में। आप सपोज करिए कि हमारी कंट्री की जो है कोई कंपनी है, सपोज करिए ब्रिटानिया है, तो ब्रिटानिया में जो है अमेरिका की कोई कंपनी है या फिर अमेरिका का कोई पर्सन है, वो जो है इन्वेस्टमेंट करता है हमारी ब्रिटानिया की इंडियन कंपनी में, तो फिर क्या होगा, ये Foreign Direct Investment कहलाएगा। तो investment made by a company और entity of a country into company और एंटिटी ऑफ अनदर कंपनी, यानी एक कंट्री के कंपनी या एंटिटी या इंडिविजुअल द्वारा किसी दूसरे कंट्री के कंपनी या एंटिटी में इन्वेस्टमेंट को ही क्या कहलाता है, FDI कहा जाता है। तो यहाँ पे क्या हो गया, non residence investors invest in residence business, यानी कि हमारे कंट्री के बिजनेस में कोई नॉन रेजिडेंस जो है वो इन्वेस्टमेंट करता है तो वो FDI कहता है। FDI can be done through any individual business entities और गवर्नमेंट, यानी कि किसी भी बिजनेस एंटिटी द्वारा, किसी इंडिविजुअल द्वारा, फिर गवर्नमेंट द्वारा FDI किया जा सकता है। तो अगर हम इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें FDI के बारे में, तो जब भी कोई बाहर की कंपनी इंडियन कंपनीज में इन्वेस्ट करेगी तो वो FDI कहलाएगा, Foreign Direct Investment कहलाएगा। और ये जो FDI होता है ना, यहाँ पे प्रॉफिट कमाना तो मोटिव होता है, उसके साथ साथ मैनेजमेंट कंट्रोल भी पाना होता है। तो जब कोई भी कंपनी हमारे इंडियन कंपनीज में दस परसेंट से ज़्यादा इन्वेस्ट करती है तो वो मैनेजमेंट कंट्रोल भी उसके हाथ में आता है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होता है, लॉकिंग पीरियड भी होता है, और FDI जो है नॉर्मली टेन परसेंट से ज़्यादा ही होती है, यानी कि इंडियन कंपनी में अगर आप टेन परसेंट से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो फिर वो क्या होगी, FDI कहलाएगी। क्लियर। तो वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट टू थाउजेंड ट्वेंटी के अकॉर्डिंग इंडिया में FDI टू थाउजेंड नाइनटीन में इक्यावन बिलियन डॉलर का हुआ था। तो यहाँ पे हम बात कर लें कि FDI कैसे किया जा सकता है, तो देखिए तीन इंपॉर्टेंट तरीके हैं। पहला तो मर्जर आप कर सकते हैं, यानी कि किसी इंडियन कंपनी के साथ मर्जर कर लिया, जैसे टाटा एआईजी आपने सुना होगा, तो टाटा एआईजी, टाटा इंडियन हो गई, AIG American insurance group America की हो गई, तो उन्होंने क्या किया, मर्जर कर लिया। और फिर क्या है, पार्टनरशिप में अपना काम कर रही है, तो मर्जर, एक्विजिशन या फिर पार्टनरशिप करके जो है FDI बाहर के लोग, बाहर की कंपनी, बाहर की एंटिटी हमारे कंट्री में कर सकती है। अब यहाँ पे क्या होता है कि क्या सभी चीज़ों में FDI अलाउड है, यानी कि क्या पूरी की पूरी हंड्रेड परसेंट FDI अलाउड है या फिर कुछ ना कुछ रेस्ट्रिक्शंस हैं? तो रेस्ट्रिक्शंस हैं। Government of India prescribe foreign cap in specified industrial sector, यानी कि अलग अलग इंडस्ट्रीज में फॉरेन कैप लगा दिया गया कि फॉरेन के लोग कितना इन्वेस्ट कर सकते हैं, कितना इन्वेस्ट नहीं कर सकते। तो मैक्सिमम जो है हंड्रेड परसेंट FDI अलाउ कर दिया गया है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पे अभी भी रेस्ट्रिक्शंस हैं और बहुत सारे ऐसी जगह हैं जहाँ पे आप ऑटोमेटिक यानी कि बिना गवर्नमेंट के अप्रूवल के इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। वहीं पे कई सारे ऐसे इंडस्ट्रीज हैं जहाँ पे आपको गवर्नमेंट का अप्रूवल लेना पड़ता है। तो broadly industrial sector are categorised as, यानी रेस्ट्रिक्शन के बेसिस पे बात करें तो रेस्ट्रिक्टेड है। रेस्ट्रिक्टेड में यानी कि फोर्टी नाइन परसेंट ही FDI अलाउड है वहाँ पे, मतलब कि आप फोर्टी नाइन परसेंट तक उसमें जो है इन्वेस्टमेंट कर सकता है बाहर का कोई भी पर्सन हो या फिर गवर्नमेंट हो या फिर कोई कंपनी हो। तो जैसे कि insurance, banking, research and development, courier, इन सब में क्या है फोर्टी नाइन परसेंट तक ही FDI अलाउड है। फोर्टी नाइन परसेंट से ज़्यादा वो इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते हैं। इसी तरह से अनरेस्ट्रिक्टेड है, अनरेस्ट्रिक्टेड यानी कि हंड्रेड परसेंट FDI अलाउड है, वो पूरा का पूरा कर सकते हैं। माइनिंग हो गया, IT service हो गया, एयरलाइन हो गया, ई कॉमर्स हो गया, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट FDI अलाउड है। वहीं पे कई सेक्टर ऐसे हैं जो कि प्रोहिबिटेड हैं, जैसे ऑटोमोटिव एनर्जी हो गया, टोबैको एंड रिलेटेड इंडस्ट्री हो गया, तो ये प्रोहिबिटेड है, यानी कि इसमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट अलाउड ही नहीं है, यानी कि यहाँ पे FDI नहीं हो सकता। लेकिन जो माइनिंग हो गया, आईटी सर्विसेज हो गया, एयरलाइंस हो गया, वहाँ पे हंड्रेड परसेंट अलाउड है। वहीं पे इंश्योरेंस, बैंकिंग, आरएनडी हो गया, यहाँ पे forty nine percent F D I allowed है। तो यहाँ पे रिस्ट्रिक्टेड, अनरिस्ट्रिक्टेड और प्रोहिबिटेड की बात होगी कि यानी कि कौन से इंडस्ट्रियल सेक्टर में कितना परसेंट का इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने के लिए कुछ ऐसे सेक्टर हैं जहाँ पे आप ऑटोमेटिक यानी कि बिना गवर्नमेंट के अप्रूवल के इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। वहीं पे कुछ ऐसे सेक्टर हैं, इंडस्ट्रीज हैं जहाँ पे गवर्नमेंट का अप्रूवल लेना पड़ता है, तब जो है बाहर की कंपनी या इंडिविजुअल जो है इन्वेस्टमेंट कर सकता है इंडियन कंपनीज में। तो उसी के बेसिस पे ऑटोमेटिक रूट और गवर्नमेंट रूट दो रूट तैयार किए गए हैं। तो FDI can be done through two ways. पहला है ऑटोमेटिक रूट। ऑटोमेटिक रूट यानी कि no approval from government is required. यहाँ पे गवर्नमेंट को आप गवर्नमेंट से अप्रूवल लेने की जरूरत नहीं है। जैसे कि प्लांटेशन सेक्टर हो गया तो वहाँ पे हंड्रेड परसेंट FDI अलाउड है, ऑटोमेटिक आप जो है आके इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। माइनिंग, कोल और लिग्नाइट में, माइनिंग अलग अलग कैटेगरी में, तो कोल और लिग्नाइट के लिए हंड्रेड परसेंट FDI अलाउड है ऑटोमेटिक रूट में, यहाँ पे गवर्नमेंट को अप्रूवल लेने की जरूरत नहीं है। पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस में फोर्टी नाइन परसेंट का जो है FDI अलाउड है, वो भी ऑटोमेटिक रूट में। ब्रॉडकास्टिंग में हंड्रेड परसेंट FDI अलाउड है ऑटोमेटिक रूट से। सिविल एविएशन में हंड्रेड परसेंट अलाउड है ऑटोमेटिक रूट में। वहीं पर गवर्नमेंट रूट की बात करें तो गवर्नमेंट रूट यानी कि यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट करने के लिए इन इंडस्ट्रीज में आपको गवर्नमेंट का अप्रूवल लेना पड़ता है। जैसे डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग हो गया तो 49% तक तो ऑटोमेटिक है, लेकिन अगर 49% से एक्स्ट्रा आप जो है इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको गवर्नमेंट का अप्रूवल लेना पड़ेगा। प्रिंट मीडिया हो गया तो 26% ही अलाउड है और भी गवर्नमेंट रूट के थ्रू ही अलाउड है। इसी तरीके से फूड प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर्ड और प्रोड्यूस इन इंडिया, इसमें आप 100% FDI हो सकती है, यानी कि बाहर की कोई कंपनी है, बाहर की कोई गवर्नमेंट या फिर इंडिविजुअल है, वो 100% तक यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकता है इन टाइप की इंडस्ट्रीज़ में, लेकिन उसको पहले गवर्नमेंट का अप्रूवल लेना होगा। तो इस तरीके से आप ओवरऑल समझें तो FDI यानी कि Foreign Direct Investment, यानी कि जब कोई बाहर का पर्सन, बाहर की कंपनी, बाहर का गवर्नमेंट जो है वो हमारी कंट्री में आता है और हमारे यहाँ पे जो इंडस्ट्रीज़ हैं, जो हमारे यहाँ पे बिजनेस है, उसमें इन्वेस्टमेंट करता है तो वो Foreign Direct Investment होता है। उसमें कुछ इंडस्ट्रीज़ ऐसे हैं जहाँ पे 49% तक ही अलाउड है, वहीं पे कुछ इंडस्ट्रीज ऐसे हैं जहाँ पे 100% तक इन्वेस्टमेंट अलाउड है, और वहाँ पे भी जो है 49% इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो वहाँ पे भी कुछ ना कुछ ऐसे इंडस्ट्रीज जहाँ पे आपको डायरेक्टली आप इन्वेस्टमेंट करिए और कई सारे ऐसे इंडस्ट्रीज हैं जहाँ पे आपको गवर्नमेंट का अप्रूवल लेना पड़ता है। अब बात कर लें एडवांटेज एंड डिसएडवांटेजेस की, तो एडवांटेज देखिए, बट ऑब्वियस बात है कि जब बाहर के लोग हमारे कंट्री में आएंगे इन्वेस्टमेंट करने के लिए तो फॉरेन मनी जो है उसका फ्लो होगा, यानी कि हमारे कंट्री में फॉरेन मनी आएगा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा। बट ऑब्वियस जब पैसा आएगा तो इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी और डोमेस्टिक प्रोड्यूसर जो है वो ज़्यादा एफिशिएंट होंगे, यानी कि हमारे पास हमारे पास वो टेक्नोलॉजी नहीं होगी, हमारे पास पैसे नहीं थे हमारे डोमेस्टिक बिजनेस के पास, तो जब बाहर का लोग हमारे इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हमारे पास पैसा आएगा, हमारे पास टेक्नोलॉजी आएगी, इक्विपमेंट आएंगे, तो हमारी एफिशिएंसी भी बढ़ेगी और प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, तो एक्सपोर्ट भी बढ़ेगा। तो ये एडवांटेज हो गए। लेकिन वहीं पे डिसएडवांटेज क्या है कि domestic company will suffer if they are less competitive, यानी कि बाहर के लोगों से अगर कॉम्पिटिशन होगा, भाई हम बाहर के लोग हमारे यहाँ आएंगे तो कॉम्पिटिशन भी होगा, कॉम्पिटिशन होगा तो अगर हम कॉम्पिटिटिव नहीं होंगे डोमेस्टिक वाले तो फिर क्या होगा, हमारा कहीं ना कहीं लॉस होगा, डोमेस्टिक कंपनीज बंद हो जाएंगी। Effect on natural environment, natural environment में भी इफेक्ट पड़ेगा, क्यों? क्योंकि वो जो है गलत तरीके से नेचुरल रिसोर्सेज का यूज़ कर सकते हैं फॉरेन कंट्रीज़ के जो बिजनेस वाले होते हैं या फिर फॉरेन इन्वेस्टर जो होते हैं वो गलत तरीके से नेचुरल रिसोर्सेज का भी यूज़ कर सकते हैं, तो कहीं ना कहीं ये डिसएडवांटेज होता है। लेकिन अगर सही रूल से, सही रेगुलेशन से चलें तो इसके बेनिफिट्स ही हैं। Wish you all the best, keep watching.